अगर आप उत्तराखंड के निवासी हैं तो आपने बिच्छू घास का नाम तो ज़रूर सुना होगा। इसको उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में शिशुण के नाम से या फिर बाल सुधार औषधि के नाम से भी जाना जाता है। बचपन से ही हमें इस घास से दूर रहने को कहा जाता है और इसका कारण है कि अगर आप इस घास के संपर्क में गलती से भी आ गए तो हो सकता है कि आपके अगले कुछ घंटे अपने को खुजाने और दर्द में गुजरे। दरअसल इस पेड़ के पत्तों में छोटे-छोटे बाल जैसे नुकीले पदार्थ होते हैं और जब आप इस पेड़ को छूते हैं तो ये पेड़ अपने बचाव के लिए उन छोटे-छोटे बालों से आपकी स्किन में हिस्टामाइन और सेरोटोनिन जैसे केमिकल छोड़ देता है। इसमें जलने या खुजली के जैसा एहसास होता है और इस कारण से स्थानीय लोग इस पेड़ का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इस पेड़ में कोई खासियत नहीं है, बल्कि इस पेड़ में कई फायदे हैं। इसे पहले के ज़माने के लोग खाने के लिए भी इस्तेमाल करते थे। इस घास की पत्तियां पकने के बाद इसका स्वाद पालक जैसा हो जाता है। इस वजह से जब भी अनाज नहीं होता था तो लोग इस पत्ते का पका हुआ खाना खाते थे। इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको सीधे पेड़ से तोड़कर ही खा सकते हैं। हम कहना चाहेंगे कि ऐसा कोई ना कोई करे, क्योंकि जब तक इसका उबला या पकाया ना जाए तब तक इसे केमिकल किसी भी इंसान को तकलीफ दे सकते हैं। पहले के ज़माने में इसका इस्तेमाल दवाइयों में भी हुआ करता था और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इक्वाडोर देश में 2010 तक इसका इस्तेमाल अपराधियों को सज़ा देने के लिए भी किया जाता था। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर इस पेड़ के इतने फ़ायदे हैं तो हम इसे इस्तेमाल क्यों नहीं करते। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसके केमिकल की वजह से लोग इससे दूर रहते हैं, लेकिन अब समय बदल रहा है। साइंस की मदद से अब हम इसके बारे में बहुत कुछ जानने में सक्षम हैं, जिसके चलते अब उत्तराखंड में इस पेड़ को इस्तेमाल करने के नए रोजगार बनाने का सोचा जा रहा है। दरअसल भारत सरकार की मदद से ग्रीन हिल्स ट्रस्ट द्वारा इस जंगली पेड़ों की खूबियों के बारे में जाना जा सकता है। साथ ही हैदराबाद स्थित national commodity management service limited और जीबी पंत यूनिवर्सिटी का भी इस प्रोजेक्ट में सहयोग लिया जा रहा है। ग्रीन हिल ट्रस्ट की सचिव डॉक्टर वसुधा पंत इस प्रोजेक्ट में मुख्य वैज्ञानिक के रूप में काम कर रही है। इस प्रोजेक्ट का एक मुख्य उद्देश्य है कि गांवों में जाके बिच्छू घास के उपयोग के बारे में लोगों को जागरूक करें। इस प्रोजेक्ट की शुरुआत हो चुकी है और लमगड़ा ब्लॉक के कुमालसो गांव में जागरूकता अभियान भी चलाया जा रहा है और जो अल्मोड़ा में स्थित है। इसीलिए हम कहना चाहेंगे कि उत्तराखंड में अगर ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में और जानना बहुत ज़रूरी है। आप बिच्छू घास का उदाहरण के तौर पर लीजिए और सोचिए कि अगर एक ऐसी घास जिससे हम बचपन से डरते रहे हैं वो इतनी लाभदायक हो सकती है, तो ऐसे न जाने कितने पेड़ पौधे होंगे जो उत्तराखंड के युवाओं के लिए अपनी रोजगार ला सकते हैं। और अगर ऐसा हुआ तो फिर किसी भी उत्तराखंडी नौजवान को अपना घर और ये प्यारा उत्तराखंड कुछ पैसों के लिए छोड़ने की ज़रूरत नहीं होगी। हम उम्मीद करते हैं कि सरकार ऐसी और भी योजनाएं लाए जिससे उत्तराखंड का युवा उत्तराखंड में ही रह सके और यही रोजगार प्राप्त कर सके।
इसी के साथ हम लेते हैं विदा, और अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हम वादा करते हैं कि इसी तरह से ज्ञानवर्धक बातें आपके लिए फिर लेकर आएंगे। तब तक आप देखते रहिए JJN News. नमस्कार।